जहांसी कानपूर हाइवी पर तेज रफ्तार दॉर्ड हाड डंपर असंतुलित हो गया जो डिवाइडर को तोड़ते हुए सुबहा की ये टाइम घूमने आए सर्वेस रोड पर पांच किशोरो को रौंद दिया जिसमें तीन किशोरो की मौत हो गई है जबकि दो गंभी फिलाल घटना के बाद परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है पुलस मौके पर पहुँच घटना की परताल में जोटी है दरसल आपको बता दें कि पूरा मामला पूँच्थाना शेत्र के ग्राम खिली का है जहां ग्राम मडौरा खुर्द निवासी किशोर सुबाद 6 बजे क करीब टहलने के लिए सर्वेस रोट पर आये जहां जहांसी कानपूर हाईवे पर कानपूर से जहांसी की ओड़ जारहा डंपर अचानक असंतूलित हो गया जो डिवाडर को तोड़ते हुए सर्वेस रोट पर आ गया जिसमें टहलने आए पांच किशोर डंपर की चपेट म फिलाल इस घटना के बाद पुलिस म्रतक किशोरों के शवों को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भेज घटना की परताल में जुटी है पकड़ गया है कितनी बच्चे की इसमें डैथ होगी कितनी बच्चे का बच्चे का अभी होगी आपी आप गाहिलों को का बेज दिया सब्सक्राइब कितनी उम्र होगी बच्चों में किसी की 10 साल किसी की बारात साल कि इक लकाभी अठारों इस साल करें तो वह सो गया गाड़ी बाला तो उसकी आग लगने कि सबसे पहले यहां गon है जब मैंना को ऑनी इस यहां पर क्या देखात हैं यहां पर तीन चार उद्शियम लिटे हो यह पर देखा हैं जब द्सांट हो गई दिन गा άλλत चॉट लगी हुए थी हैं उस्पताल में ज़िवादी हैं तो घाहिलों को नहीं तो बह सब्सस्याएं के थे लिए सभी वहीं के थे आज गैर्ड